Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP DELED 1ST SEMESTER subject शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। जी हाँ फ्रेंड, जैसे कि मैं आप सभी को बता दूं कि इस क्लासेस की जो टाइम होती है वो सोमवार, मंगलवार, बुधवार दोपहर को दोपहर को दो बजे इस क्लास की टाइमिंग होती है, ठीक है। और बिल्कुल हम शुरुआत से डिस्कस कर रहे हैं लेसन वन, जैसे कि शिक्षण अर्थ, शिक्षण का अर्थ तथा उद्देश्य हमने डिस्कस कर लिया है। सम्प्रेषण जो लेसन है ये हम डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हमने डिस्कस कर लिया है कि सम्प्रेषण का अर्थ क्या होता है, ठीक है, सम्प्रेषण कितने प्रकार के होते हैं, सम्प्रेषण का उद्देश्य क्या होता है, ये हमने बहुत ही अच्छे से डिस्कस कर लिया है। अब हम जानेंगे कि सम्प्रेषण के प्रभावित तरीके कौन से हैं, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं, ठीक है। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स मित्र को शेयर कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को .subscribe कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। आप देख सकते हो कि हमने सम्प्रेषण का अर्थ, उसका आवश्यकता एवं महत्व, सम्प्रेषण के घटक कौन-कौन से हैं, सम्प्रेषण के प्रकार कौन से हैं, ये जितने भी टॉपिक हैं हमने बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया है। और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार हम और रिवीजन कर ले ताकि आप सभी को एक बार फिर से अच्छे से रिवीजन हो जाए, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, सम्प्रेषण का अर्थ सिंपली भाषा में कहें तो अपने जो भी आपके संदेश एवं विचार होते हैं इसका आदान प्रदान करना ही सम्प्रेषण कहलाता है, ठीक। और जो सम्प्रेषण है वो आंग्ल भाषा में इसे कम्युनिकेशन कहा जाता है, क्लियर। उसके बाद हमने राइटर के अनुसार भी देखा था, पॉल लिगन्स के अनुसार भी देखा था, है ना, जिसको हम बहुत ही अच्छे से आप सभी को समझाए भी थे ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। बहुत सारे ऐसे राइटर्स हैं, आवश्यकता एवं महत्व को भी डिस्कस किया था। तो ये हमने पूरा टॉपिक डिस्कस किया था, सम्प्रेषण के घटक कौन-कौन से हैं, प्रेषक होता है, ठीक है, संदेश होता है, माध्यम होता है, ग्राह्य होता है, फीडबैक होता है, सम्प्रेषण के प्रकार कौन से होते हैं, शाब्दिक और शाब्दिक होता है, ठीक है। उसके बाद हमने व्यक्ति सम्प्रेषण के दोष देखे थे, सामूहिक सम्प्रेषण के गुण देखे थे, उसके मेरिट डीमेरिट देखे थे, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण थे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ से स्टार्ट हो गया। अब देखिए प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके क्या है, बहुत ही अच्छे से इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है।
तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो कि यदि एक व्यक्ति, ठीक, कोई एक व्यक्ति है, दूसरे व्यक्ति को कोई सूचना देता है तथा दूसरे व्यक्ति द्वारा सूचना ग्रहण करने का संकेत प्रेषक को किसी प्रतिक्रिया के रूप में प्राप्त हो जाए तो वो प्रभावी सम्प्रेषण होता है। शिक्षाविदों के मतानुसार, यानी जो शिक्षाविद हैं उनके अनुसार सम्प्रेषण प्रक्रिया को कक्षा में प्रयोग करते समय निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देने चाहिए। मतलब कि एक इफेक्टिव तरीके क्या हो सकते हैं, मेथड क्या हो सकते हैं, एक शिक्षक को इसके बारे में पूर्ण जानकारी होनी चाहिए ताकि वो जो भी सूचना अपने स्टूडेंट्स या क्लास में देता हो वो सूचना उनके मतलब उनके पास पहुंचे और पहुंचे तो ठीक उनको समझ में भी आना चाहिए। तो कुछ इसके तरीके होते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि प्रभावी सम्प्रेषण तरीके के उद्देश्य क्या होता है, इसका उद्देश्य पूर्ण क्या है। तो देखिए फर्स्ट लाइन पे कहता है कि प्रभावी सम्प्रेषण की यह विशेषता है कि उसमें शिक्षण के उद्देश्य एवं विशिष्ट होने चाहिए, क्योंकि उद्देश्यहीन कार्य प्रभावी व संतुष्ट करने वाला नहीं होता है। यानी अगर कोई शिक्षक क्लास में कोई भी सब्जेक्ट पढ़ाता है या कुछ भी पढ़ाता है तो उसका जो एम्स होता है, उद्देश्य होता है कि वो अच्छे से, अच्छे ढंग से वो समझे और कोई भी टॉपिक ऐसा ना हो कि उनके सर के ऊपर ऊपर जाए। ठीक, अगर उसके टॉपिक के किसी भी शिक्षण में उसका कोई भी उद्देश्य नहीं होता है, उसमें कोई प्रभावी नहीं होता है, तो फिर उसका कोई मतलब नहीं रह जाता, वो संतुष्ट नहीं करता है। तो यही कह रहा है कि प्रभावी सम्प्रेषण की यह विशेषता है कि कोई भी शिक्षण है उसमें उद्देश्य होना चाहिए और बहुत ही स्पष्ट और विशिष्टता के साथ होना चाहिए, क्योंकि जब तक आप उद्देश्य नहीं बताएंगे कि अगर आप कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं और उद्देश्य नहीं बताएंगे कि आपको इसमें क्या सीखना है, तब तक वो जो भी क्लासरूम में जो स्टूडेंट है, बच्चे हैं, वो उसको आसानी से नहीं सीख सकेंगे। ठीक है, तो ये हो गया उद्देश्यपूर्ण। दूसरा होता है कि अध्यापन आदेशात्मक न होकर निर्देशात्मक होना चाहिए। मतलब जो अध्ययन होता है वो आदेश न देकर निर्देश देकर होना चाहिए। सम्प्रेषण आदेशात्मक नहीं होना चाहिए। अतः कक्षा का वातावरण कठोर तथा नीरसता से युक्त न होकर सरलता, सौहार्दता, स्नेह तथा सहानुभूति युक्त होना चाहिए। अगर एग्जाम्पल के लिए अगर आसानी से हम आप सभी को बताएं तो जैसे कि मान लीजिए ये आपका क्लासरूम है, ठीक है, यहाँ बच्चे हैं, और यहाँ पे एक शिक्षक है, ठीक है, जो पढ़ा रहा है। अब उसी में से एक जो शिक्षक होता है वो बच्चों को आदेश देता है, ठीक, कि आपको होमवर्क कल करके आना है, ठीक। तो बहुत ही क्या करते हैं ना, डांट के बोलता है और जो बच्चे होते हैं वो डर जाते हैं। डांटना भी चाहिए किस तरीके से, बहुत ही स्नेह के साथ, सहानुभूति के साथ, जो एक इंस्ट्रक्शन होना चाहिए, न कि ऑर्डर। आप सभी को एक शिक्षक को ऑर्डर नहीं देना है, वहां क्या इंस्ट्रक्शन देना है, जैसे कि कंप्यूटर में हम सभी पढ़ते हैं, है ना, तो इंस्ट्रक्शन देना है, न कि ऑर्डर, ठीक। तो ये एक अध्यापक में ऐसा उसके पास होना चाहिए, ठीक। दूसरा होता है, तीसरा होता है प्रेरणास्पद, ठीक, मतलब कि जो सम्प्रेषण पूर्णतः प्रेरणाप्रद होना चाहिए, यानी उसमें प्रेरणा उनको प्रेरित करना चाहिए, वह उनके पूर्व अनुभवों पर आधारित होना चाहिए और साथ ही उनकी रुचियों एवं प्रवृत्तियों को विकसित करने वाला होना चाहिए। यानी इसका सिंपल अर्थ मैं बताऊं तो अगर आपका जो सम्प्रेषण है, आप कुछ भी पढ़ा रहे हो, आप जो भी उनको सूचना दे रहे हो, जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हो, वो उनको प्रेरित करे, ठीक, प्रेरणाप्रद होना चाहिए, उनको प्रेरित करे, उनको समझ में आए, ठीक है। और अगर आप पढ़ा रहे हो तो उनके पूर्व अनुभव आपको पता होना चाहिए, ठीक है, उसी पे आधारित आपका विषय वस्तु भी होना चाहिए और बालक की ही रुचि के आधार पर, उनकी प्रवृत्ति के आधार पर ही उनको विकसित करने वाला होना चाहिए आपका शिक्षण, ठीक। अब देखिए अगला जो पॉइंट है वो है बाल केंद्रित। तो वर्तमान समय में जो शिक्षा है वो बाल केंद्रित है, अतः सम्प्रेषण भी तभी प्रभावी हो सकता है जब वह बाल केंद्रित हो, अर्थात उसकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं में ध्यान रखते हुए उसकी सहभागिता के साथ अध्यापन किया जाए। यानी कह रहा है कि बाल केंद्रित, आपने देखा भी होगा कि वर्तमान समय में जो शिक्षा दी जाती है वो बाल केंद्रित यानी बालक के अनुसार ही दी जाती है कि जो बालक का मानसिक क्षमता है वो किस तरीके का है, ठीक है। अगर शिक्षण जो शिक्षक होता है अपने अनुसार शिक्षक शिक्षक केंद्रित हो जाए तो फिर क्या होता है, जो शिक्षक केंद्रित होता है वो अपने अनुसार बालकों को शिक्षा देता है। लेकिन अगर बाल केंद्रित शिक्षण हो जाता है तो जो शिक्षक का कर्तव्य होता है कि जब तक सभी स्टूडेंट को समझ नहीं आता है तब तक वो टॉपिक आगे नहीं बढ़ाएगा। यानी व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए कि हर एक बालक की जो मानसिक आयु हो, किसका कम है किसका अल्प विकसित है, उसको ध्यान में रखकर उसको शिक्षण देना चाहिए और उसको जो भी इंफॉर्मेशन है उसी के अनुसार देना चाहिए।
अगला है आपका सुनियोजित, अर्थात सम्प्रेषण जो हो, जो सम्प्रेषण है वो सुनियोजित ढंग से अर्थात भली प्रकार योजना बनाकर पूर्ण किया जाना चाहिए। मतलब कोई भी, आपने देखा भी होगा, अगर कोई भी काम अगर प्लान बनाकर, योजना बनाकर किया जाता है तो वो उसमें सफलता आप सभी को जरूर मिलता है, है ना। तो ये आपका हो जाता है क्या, प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके। और भी है, देख लेते हैं, जैसे कि प्रजातांत्रिक पद्धति पर आधारित। तो देखिए, वर्तमान युग में सम्प्रेषण में प्रजातांत्रिक दृष्टिकोण को महत्व दिया जाने लगा है ताकि कक्षा प्रजातांत्रिक वातावरण सृजित हो सके। अध्यापक का सभी बालकों के साथ समान व्यवहार रहे, चाहे वो निम्न वर्ग का हो या उच्च वर्ग का हो या किसी भी जाति अथवा लिंग का हो, यानी बिना किसी भेदभाव के एक शिक्षक को चाहिए कि वो सभी को समान शिक्षण दे। ठीक, अब देखिए सक्रिय अध्यापन, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। सक्रिय अध्यापन, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रभावी सम्प्रेषण के लिए आवश्यक है कि कक्षा में उचित वातावरण बनाया जाए, छात्र अध्यापक दोनों ही सक्रिय रहें। कहने का तात्पर्य यह है कि एक तरफा सम्प्रेषण न हो कि, क्योंकि इस प्रकार सम्प्रेषण में छात्र निष्क्रिय श्रोता रहता है। वे संप्रेषक, संप्रेषक से मिलने वाले संदेश को भली प्रकार ग्रहण नहीं कर पाते, उन्हें विषय का आधा अधूरा ज्ञान ही मिल पाता है। इसलिए आवश्यक है कि सम्प्रेषण प्रभावी और छात्र एवं अध्यापक दोनों ही सक्रियता से सहभागिता दे। देखिए फ्रेंड्स, क्या कह रहा है कि सक्रिय अध्यापन, अगर आप एक अच्छा सम्प्रेषण चाहते हैं तो छात्र, ठीक, छात्र और शिक्षक, ठीक है, छात्र और शिक्षक दोनों ही सक्रिय एक्टिव होना चाहिए। जैसे कि अगर छात्र बस वैसे ही पढ़ा रहा है और वो छात्रों पे ध्यान नहीं दे रहा है, तो जो बालक होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, वो क्या होते हैं, निष्क्रिय हो जाते हैं। इसलिए प्रश्नोत्तर विधि, यानी बार बार जो शिक्षक होता है कहता रहता है कि अभी हम ये जो टॉपिक पढ़ रहे हैं इसके बारे में हम पूछेंगे, तो इससे क्या होता है कि जो छात्र होते हैं वो सक्रिय रूप से वहाँ जो भी शिक्षक पढ़ाता है उसको सुनते हैं। अगर वही शिक्षक ऐसी प्रक्रिया को ना करे, ऐसा सम्प्रेषण ना अपनाए, तो फिर वो जो कुछ भी पढ़ाएगा तो जो निष्क्रिय रहेगा बालक उसको आसानी के साथ नहीं समझ पाएगा और फिर जब टीचर पूछेगा तो वो कुछ नहीं बोलेगा। तो इसको हम क्या कहते हैं, आपको एक शिक्षक को ये पता होना चाहिए कि बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो निष्क्रिय रूप से क्लासरूम में बैठे रहते हैं, तो इसलिए उनको सक्रिय करने के लिए आपको ऐसा जरूर करना चाहिए कि अभी हम इस विषय में आप सभी से क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जो बालक होते हैं वो सक्रिय होते हैं। अब शिक्षक को भी सक्रिय होना चाहिए, क्यों? क्योंकि हो सकता है कि जो बालक है ये कुछ सवाल पूछ दे और शिक्षक ना बताए तो फिर कोई मतलब नहीं रह जाता है। इसलिए शिक्षक को भी सक्रिय होना चाहिए और बालक को भी सक्रिय रहना चाहिए, तभी एक अच्छा सम्प्रेषण हो सकेगा, प्रभावी सम्प्रेषण हो सकेगा, वरना फिर इम्पॉसिबल है। अब देखिए अगला है आपका विषय से क्रमबद्धता, यानी एक बार पढ़ लेते हैं फिर आप सभी को आसानी से समझाएंगे। जैसे कि विषय से क्रमबद्धता, विषय वस्तु क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत की जाए, उसका क्रम टूटना नहीं चाहिए, अन्यथा छात्र भ्रमित हो जाते हैं और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मान लीजिए आप, जैसे कि हमने इंग्लिश की क्लास हम ले रहे थे, ठीक है, उस टाइम एक मतलब आ, सिस्टर का कमेंट आया था कि मैम आप लेसन प्लान करवाइए, ठीक है, जो कि लेसन प्लान जो है वो बहुत ही एकदम मतलब लास्ट में है, ठीक है। तो ये क्या होता है ना, क्रमबद्ध तरीके से नहीं होता है। अभी हम लेसन टू में हैं और हम एक ही एका एक ही अगर हम लास्ट चैप्टर में चले जाएंगे तो फिर क्या होगा कि जो स्टूडेंट होते हैं उनको बहुत ही हार्ड लगता है, ठीक, क्योंकि एक क्रम बना होता है ना। आपने शिक्षण अधिगम में बहुत सारे सूत्र पढ़े हैं, सरल से कठिन की ओर, ठीक, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मतलब कि जो हमें पहले पता है उसके बारे में जानते हैं और धीरे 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 उसके बारे में हमें जो मतलब हार्ड होता है उसके बारे में भी हमें जब जानकारी होने लगती है तो इजी हो जाता है। तो इसलिए जो विषय यानी जो पाठ्यक्रम होना चाहिए वो बहुत ही मतलब कि क्रम से होना चाहिए। जैसे कि अभी हम जो लेसन वन पढ़े, लेसन टू पढ़ रहे हैं, lesson three, lesson four, lesson five, इस तरीके से क्या होगा ना कि आपका क्रम बना रहेगा और आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही बेस्ट हो जाएगी। तो ये भी आप सभी को ध्यान रखना होगा। तो विषय में क्रमबद्धता क्लियर हो गया। अब देखिए अगला जो पॉइंट है वो है कि सहयोग की भावना का विकास, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज के टाइम में हर एक व्यक्ति को किसी न किसी का सहयोग तो अवश्य ही करना चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हैं कि सम्प्रेषण में छात्र एवं अध्यापक दोनों सक्रियता से अपेक्षित है। इसके लिए एक दूसरे का सहयोग अपेक्षित है। जैसे किसी भी विषय को पढ़ाते समय अध्यापक यदि बीच-बीच में प्रश्न करता है तो छात्र की जिज्ञासा व शिक्षण के प्रति रुचि बढ़ती है और साथ ही उनमें सहयोग की भावना का विकास होता है।
ठीक है, मतलब कि जैसे कि मैंने अभी डिस्कस किया ना, तो अगर वो अगर जब बालक सक्रिय रहेगा और जो भी शिक्षक पढ़ाएगा और बालक आसानी से समझ लेगा, जब शिक्षक कोई प्रश्न पूछेगा तो हंड्रेड परसेंट तय है कि वो जो बालक है उस क्वेश्चन का आंसर जरूर देगा। और उससे क्या होगी कि शिक्षक को भी बहुत ही इंटरेस्ट आता है, रुचि आता है कि हाँ मैं जो कुछ भी पढ़ा रहा हूँ वो बालक जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको समझ में आ रहा है। तो ये क्या है, सहयोग की भावना, मतलब एक दूसरे का सहयोग करना। तो इससे क्या होता है कि छात्र और शिक्षक सॉरी शिक्षक के बीच सम्प्रेषण जो होता है बहुत ही प्रभावी होता है। अब देखिए अगला पॉइंट है पाठ की तैयारी। पाठ की तैयारी क्या, तो प्रभावी सम्प्रेषण के लिए पाठ की पूर्ण तैयारी पहले से ही कर लेनी चाहिए ताकि वह छात्रों की समस्याओं का समाधान भली प्रकार से कर सके। छात्र अध्यापक के द्वारा दिए जाने वाले ज्ञान को भली प्रकार ग्रहण कर सके। यानी अगर आप जैसे कि शिक्षक बन जाते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो उनका जो भी सिलेबस है, जो भी लेसन्स है, ठीक है, जो भी चैप्टर है, आप ये सोच के जा रहे हो कि कौन सा चैप्टर आज आपको पढ़ाना है, ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको उसको पढ़ना होगा, ठीक है, तभी आप अच्छे से क्लासरूम में पढ़ा सकेंगे। क्योंकि अगर कोई बालक उसमें से उसके उस, उसको कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी समस्या होती है तो वो पूछेगा, और अगर आप पूर्ण रूप से लेसन प्लान नहीं करके आए होंगे तो फिर दिक्कत होती है। तो इसलिए एक शिक्षक को चाहिए कि वो पाठ की तैयारी करके ही जाए, जिससे सम्प्रेषण जो हो वो प्रभावी बना रहे। अगला है कि पूर्व ज्ञान से संबंधित, यानी पाठ को पढ़ाने से पूर्व, ठीक, मतलब कि लेसन को पढ़ाने से पहले अध्यापक को यह तथ्य ज्ञात कर लेना चाहिए, ये पॉइंट्स ज्ञात कर लेना चाहिए कि क्या छात्र इस विषय से पूर्व की जानकारियों से अवगत है या नहीं, अन्यथा सम्प्रेषण दोषपूर्ण हो सकता है। जैसे कविता, कहानी आदि पढ़ाने से पूर्व शिक्षक छात्रों से पहले की कक्षा में पढ़ाई हुई कविता या कहानी सुन सकते हैं या पाठ में आए हुए पात्रों के विषय में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यानी अगर मान लीजिए कोई भी लेसन पढ़ाते हैं, ठीक है, जैसे कि गांधी जी के बारे में आप पढ़ा रहे हैं, तो मतलब उस क्लास के स्टूडेंट क्या जानते हैं कि गांधी जी कौन है, ये वो, ठीक। तो सबसे पहले तो आप बिल्कुल शुरुआत से बताएंगे कि पहले आज़ादी कैसे हुई, क्या आप आज़ादी के बारे में जानते हैं? तो हंड्रेड परसेंट तय है कि उसमें से कोई ना कोई एक बच्चा जरूर बोलेगा कि हाँ आज़ादी के बारे में हमें पता है। लेकिन जब आप पूछेंगे कि आज़ादी क्या है तो कुछ बच्चे बताएंगे और कुछ नहीं बताएंगे। तो उसी में से कोई बताएगा कि हाँ हमें आज़ादी मिली थी, अंग्रेज आए थे, ठीक है, अंग्रेजों से हम बहुत सारे लोग युद्ध किए। तो क्या होता है, उसी युद्ध में गांधी जी भी थे। तो इस तरीके से आप सबसे पहले अगर आप गांधी जी पे डायरेक्ट बात करेंगे तो फिर उनको समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले तो उनको जो भी पहले से जानकारी है उसके थ्रू ही ज्ञात से अज्ञात की ओर, मतलब कि जो उनको ज्ञात है फिर आपको अज्ञात की तरफ ले जाना है। तो इस तरीके से पूर्व ज्ञान से संबंधित आपका पाठ्यक्रम होना चाहिए। अब देखिए सहायक सामग्री का समुचित प्रयोग, यानी सम्प्रेषण में उचित स्थान पर सहायक सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। ठीक, यानी कहीं अगर आप कुछ समझा रहे हो, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपने आ, कुछ अदर, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए कुछ ऐसा शब्द आ गया जिसको बच्चे नहीं जानते हैं, जैसे कि मान लीजिए मार्कर, मार्कर अब तो फिलहाल मार्कर आ गया है, लेकिन अगर पहले की बात करें तो बहुत सारे स्टूडेंट को क्या था, मार्कर नहीं पता था। तो आपको क्या करना होगा कि वहां मार्कर लाकर दिखाना होगा। जैसे ग्लोब हो गया, तो ग्लोब में क्या होता है ना, आपको अगर आप भूगोल पढ़ा रहे हो, ठीक है, भूगोल पढ़ा रहे हो तो आपको वहां ये ग्लोब लाना होगा और उनको बताना होगा कि किस तरफ भारत देश है, ठीक है, अमेरिका किस तरफ है, तो आपको ग्लोब के थ्रू पढ़ाना होगा। तो यही कह रहा है कि सम्प्रेषण में उचित स्थान पर सहायक सामग्री का प्रयोग करना चाहिए ताकि पाठ में रोचकता आ सके और छात्र और छात्र रुचि पूर्वक सीख सके, यथा श्यामपट्ट का अधिकाधिक प्रयोग, चार्ट, मॉडल, ठीक, इस तरीके से आप वीडियो क्लिप तैयार करके उनको समझा सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका सहायक सामग्री का भी प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद स्वतंत्र वातावरण, तो देखिए फ्रेंड्स, विषय का सम्प्रेषण अनुशासित होते हुए भी खेल के समान स्वतंत्र वातावरण में पूरा हो ताकि छात्रों को रुचि का अधिकाधिक विकास हो सके। यानी आपको उनमें समान स्वतंत्र वातावरण भी करना चाहिए, वातावरण जो होना चाहिए वो स्वतंत्र होना चाहिए ताकि हर एक बच्चा क्या ना कुछ भी बोल सके, वो डरा डरा न रहे। तो इससे क्या होता है, उनकी रुचि आती है और उनका विकास होता है। ठीक है, अब देखिए आत्मविश्वास की जागृति, ठीक, आत्मविश्वास की जागृति क्या है? तो सम्प्रेषण की अच्छी तैयारी अध्यापक में आत्मविश्वास जागृत करता है, ठीक है। आत्मविश्वास के साथ पढ़ाया जाना बालक का पूर्ण ज्ञान प्रदान करता है। साथ ही छात्रों की जितनी भी समस्याएं होती है उसका समाधान भी अध्यापक के द्वारा भली प्रकार किया जा सकता है। तो अगर एक शिक्षक के पास अगर वो कुछ पढ़ा रहा है तो उसके पास सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास जरूर होना चाहिए, ठीक है। अगर आत्मविश्वास ही नहीं रहेगा, अगर वो खुद ही सोचेगा कि हाँ मैं ये गलत कर रहा हूँ या वो ये मैं गलत इनको समझा नहीं पाऊंगा, मेरा सम्प्रेषण अच्छा नहीं है या मैं समझा नहीं पाऊंगी, तो फिर प्रॉब्लम्स आएगी। लेकिन सबसे पहले तो आत्मविश्वास का होना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। और जो भी प्रॉब्लम्स आती है स्टूडेंट के सामने तो उनको सॉल्व भी शिक्षक का दायित्व है कि वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करे, ठीक है। क्योंकि आप पहले सिखाएंगे उसके बाद वो सीखेंगे तो फिर उनके सामने कोई भी प्रॉब्लम आएंगी तो वो कर सकते हैं। तब क्या कहते हैं उसे, करके सीखना या प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत, ठीक। प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया है, आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए। अब देखिए अध्यापन उपचार पूर्ण होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि जब हम छात्र को कुछ सिखाना चाहते हैं, ठीक है, मतलब कि हम कुछ भी छात्र को सिखाना चाहते हैं, उसे सम्प्रेषण के द्वारा जो ज्ञान का संदेश दिया जा रहा है, यदि वह इस ज्ञान को भली प्रकार ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में उपचारात्मक शिक्षण द्वारा अध्यापक छात्र की इस कमी को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। मतलब कि क्या होता है ना, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आप मैथ सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, सॉरी पढ़ा रहे हैं, तो आपने लिख दिया कि टू प्लस टू क्या होता है, तो उसी में से कुछ बच्चे तो बहुत ही आसानी के साथ बता देंगे फोर, लेकिन कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जो नहीं बता पाते। आपने देखा भी होगा, है ना, इंटर्नशिप के लिए गए होंगे तो नहीं बता पाते हैं। तो ये क्या होता है कि आपको जब उनकी कमी को आपने जान लिया तो आपको उनकी कमी को दूर करना है, उनका उपचार करना है, ठीक है। आप उनको बताएंगे जैसे कि इसके थ्रू वो नहीं समझ पा रहे हैं, तो जैसे कि आप समझाएंगे कि आपको हमने आ, दो लड्डू दिया, ठीक है, आपके पास हमने दो लड्डू दिया और आपके पापा जी ने और दो लड्डू ला दिए, ठीक है, आपके पापा जी ने और दो लड्डू ला दिए, तो फिर कितने लड्डू हुए, तो वो बहुत ही आसानी के साथ बता देंगे कि चार लड्डू हो गए। लेकिन अगर आप इसी की तरह टू प्लस टू बताएंगे तो नहीं बता पाते, आप देख, देखते भी होंगे, ठीक। तो इस तरीके से आपको बहुत ही मतलब कि बारीकी से उनको समझाना होता है, है ना। तो अध्यापन में आपका उपचार पूर्ण भी होना चाहिए।
उसके बाद आता है क्रियाशीलता एवं छात्रों को अपनी बात कहने का अवसर। देखिए, बच्चों के बीच रहते हुए यह अनुभव किया जाता है, किया जा सकता है कि वे क्रियाशील रहते हैं, वे हर समय कुछ ना कुछ करते दिखाई देते हैं। अतः यदि उनसे किसी ऐसे विषय पर चर्चा करें जिससे वे परिचित हो, जैसे कि मेला हो गया, बाजार हो गया, तो वो अपनी बात कहने के लिए बड़े उत्साहित दिखाई देते हैं। इसलिए सम्प्रेषण के समय अध्यापक छात्रों से प्रश्न करके, बातचीत करके शिक्षण के प्रति रुचि व लगन जागृत कर सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए अगर आप मेला, क्या बोला है, मेला बाजार, तो आप सभी पूछेंगे कि बाजार में क्या मिलता है, ठीक है, या फिर बाजार में क्या मिलता है, मेला में क्या मिलता है, तो बहुत ही उत्साहित होकर वो बताएंगे कि बाजार में खाने के लिए मिलता है, खिलौना मिलता है, भीड़ होती है। फिलहाल अभी तो आप देख सकते हो कि भीड़ बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखना है, है ना। तो अब तो जैसे कि मतलब लंबे टाइम तक ये कोरोना रहने वाला है, तो अब यही अब चलता रहेगा कि हर मतलब कि दूरी बनी रहेगी, ठीक। अब देखिए ये आपका पूरा जितना भी प्रभावी सम्प्रेषण था ये खत्म हो गया। अब ये सवाल आता है कि क्या हम इतना पूरा लिखेंगे, तो जी नहीं फ्रेंड्स, आपको इतना पूरा नहीं लिखना है, आपको बस पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। जैसे कि मान लीजिए प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके, तो हमने तो बहुत ही अच्छे से समझ समझ के डिस्कस किया है, तो आप बहुत ही आसानी के साथ लिख सकते हो कि जो भी जैसे उद्देश्य, सबसे पहले तो उद्देश्य क्या है, अध्यापन ऑर्डर दे, ऑर्डर ना होकर इंस्ट्रक्शन होना चाहिए, ठीक है, प्रेरणा यानी मोटिवेशनल की तरह होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए, सुनियोजित होना चाहिए। अब सुनियोजित यानी प्लान करके, ठीक है, प्रजातांत्रिक यानी बिना किसी भेदभाव के आप सभी को पढ़ाना होगा, तभी एक प्रभावी सम्प्रेषण बन सकता है। सक्रिय अध्ययन यानी शिक्षक और जो भी छात्र हैं उनको सक्रिय होना चाहिए, तभी एक प्रभावी सम्प्रेषण हो सकता है। और जो भी पाठ्यक्रम है उसमें क्रमबद्धता होना चाहिए, सहयोग की भावना होना चाहिए, पाठ की तैयारी होनी चाहिए, पूर्व ज्ञान से संबंधित होना चाहिए, सहायक सामग्री का समुचित प्रयोग होना चाहिए, ठीक है, आत्मविश्वास होना चाहिए, अध्ययन उपचारपूर्ण होना चाहिए और क्रियाशील क्रिया क्रियाशीलता एवं छात्रों को अपनी बात कहने का अवसर देना चाहिए। तो फ्रेंड देख सकते हो बहुत ही कम पॉइंट है, वो हमने डिस्कस किया तो बहुत ज़्यादा हो गया, लेकिन हाँ आप सभी को समझ में आ गया होगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन जब एग्जाम में आएगा ना कि प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके क्या है लिखिए, तो आप बहुत ही आसानी के साथ लिख सकते हो, ये हंड्रेड परसेंट तय है। अब देखिए फिर से एक बार आप इस पर फोकस कर सकते हो कि कि ये पूरा लेसन टू आज समाप्त हो गया, ठीक है, कि एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को सूचना या जानकारी दी जाती है और दूसरा व्यक्ति समझ लेता है, वो क्या कहलाता है, सम्प्रेषण। तो अगर एग्जाम में आए कि सम्प्रेषण किसे कहते हैं, तो आप लिख सकते हो कि एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को सूचना या जानकारी दी जाती है, अगर दूसरा व्यक्ति समझ लेता है तो वो क्या होता है, वह सम्प्रेषण कहलाता है। दूसरा पॉइंट की शिक्षण की समस्त प्रक्रिया विभिन्न प्रकार से ज्ञान, बोध एवं समझ विकसित करने के लिए की जाती है। अतः ज्ञान की संरचना शिक्षण के स्रोत में एक महत्वपूर्ण संरचना है। इस प्रकार की शिक्षण प्रणाली में शिक्षक एवं छात्र दोनों ही सक्रिय रहकर अंतःक्रिया करते हैं। अभी हमने डिस्कस किया, इसलिए प्रभावी सम्प्रेषण का शिक्षक विशेष महत्व एवं आवश्यकता है, तभी प्रभावी सम्प्रेषण बन सकता है। आपने देखा प्रभावी सम्प्रेषण और इसमें टॉपिक भी आ गया। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको इसमें हंड्रेड परसेंट कोई भी डाउट नहीं रहेगा। सम्प्रेषण में मुख्यतः पांच घटक होते हैं। कौन कौन से? प्रेषक, माध्यम, संदेश, ग्राही, प्रतिपुष्टि। ठीक, विषय ज्ञान देने वाले सम्प्रेषण, विषय सामग्री, संदेश ग्रहण करने वाले ग्राही कहलाता है। सम्प्रेषण के दो प्रकार होते हैं, व्यक्तिगत और सामूहिक सम्प्रेषण। ठीक है, शाब्दिक और अशाब्दिक। अब देखिए, छात्रों को रुचियों, अभिरुचियों, आवश्यकताओं तथा मानसिक योग्यताओं के अनुसार शिक्षण देना व्यक्तिगत सम्प्रेषण। वह जब एक ही कक्षा में सामूहिक रूप से अध्यापक शिक्षण कार्य कराता है तो वो छात्र सामूहिक, हमने डिस्कस भी किया था। प्रभावी सम्प्रेषण के तरीके क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पॉइंट टू पॉइंट लिखा है, आप ऐसे एग्जाम में लिख सकते हो। उद्देश्यपूर्ण, निर्देशात्मक सम्प्रेषण, प्रेरणात्मक, बाल केंद्रित, सुनियोजित, प्रजातांत्रिक, सक्रिय अध्यापन, क्रमबद्धता, सहयोग की भावना, पाठ की तैयारी, पूर्व ज्ञान से। तो देखिए फ्रेंड, जितना भी हमने डिस्कस किया यहाँ पूरा पॉइंट्स के थ्रू दे दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ मूल्यांकन शुरू हो गया है। तो ये हमने पूरा डिस्कस किया है कि सम्प्रेषण क्या है, सम्प्रेषण की परिभाषा क्या है, सम्प्रेषण में सहायक मुख्य चार बिंदु बताइए, संप्रेषक और ग्राही में भेद स्पष्ट बताइए। वो तो बिल्कुल इजी है, आप आसानी से जितने भी प्रश्न है आप लिख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाकर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। ठीक है, और सम्प्रेषण जो आपका लेसन था ये अब आज समाप्त होता है। हम मिलते हैं कल लेसन थ्री में, ठीक है, जिसको बहुत ही अच्छे से हम डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, और अगर आप ये पढ़ लेते हो तो फिर टेट के एग्जाम के लिए उतना प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स मित्रों को शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। ठीक है, तब तक के लिए thanks for watching, take care and best of luck.